हलके कहरे रंगों वाली सूरत की तस्वीर सेरत से तो बन जाती है बिगडी हुई तक दिल किसकी है दुनिया में सूरत सूरत या सीरत सूरत या सीरत अच्छी सूरत अच्छी सीरत दोनों हैं अनमोल हीरे मोती सो नाचांदि इनका नहीं है मोल अच्छी सूरत अच्छी सीरत दोनों है अनमौल भीरे मूती सो नाचांदी इनका नहीं है मौल घर जन्नत है किसकी बतौलत सूरत या सीरत सूरत या सीरत सूरत या सीरत हम खान बहादूर जफरुला खान की बेटी बोल रहे हैं आपने नौन मुस्लिम होते वे भी एक बे सहारा मुसल्मान की सरपरस्ती की यही अमारे कंपोजिट कल्चर की डिमांड है दिल नहीं करता दोस्ती करने का देखिये ना बाबा अंकल का कमेंट क्या चचा साहब ने किसी लड़की को दख लिया है घर में एक शेकुंतना नाम की मास्टर नी ने उसे पाला था उसे अपना छोटा भाई मानती थी मंदिर और मजजित का एक साथ होना कुझे बहुत अच्छे लगता था प्यारे दोस्तों हम भी एक छोटे से गाउं के रहने वाले हैं मन लगा कर पढ़ाई की और इश्वर ने हमें इस ओदे पर पहुंचा दिया है हमारे दिल में आज भी गाउं और किसानों के प्रती महबत है मुबारकबाद के मुस्तिक हैं खान साहिब जफर उल्ला खान साहिब जिन्होंने शहर में नहीं बलकि गाउं में खाथ बनाने का कारखाना लगाया इन्होंने पैसा कमाने के लिए नहीं बलकि इस इलाके के लोगों की खिद्मत करने के लिए ये कारखाना लगाया है मुझे उमीद है कि इस कारखाने के लगने से इस इलाके में इस इलाके में रहने वाले लोगों की जिंदगियों में खुशाली आएगी हलो इसलिए जल्दबादी में आपसे बिना मिले चलाया इसकी माफी चाता हूँ लेकिन किसी दिन तश्रीफ लाईए जरूर आप बुलाएं और हम ना आएं ऐसे तो आलात नहीं जरूर आएंगे साथ करके टेली फोन पे कौलो करार दुश्मनों से कर रहे हैं हम फिर से प्यार हुजूर उस दिन तो आप आज बबूला होकर वापस चले आए फिर आज इस शेर का मतलब अबे उल्लू अगर तू ये सब समझ जाता तो तू विदाय गराम पालना होता है हुजूर दुश्मनों से दोस्ती का मतलब नहीं समझा इसी को तो राजजीती कहते हैं नजाने ताश का कौन सा पता कब तुर उपचाल बढ़ जाए अरे हमें तो अपने वोट बढ़ाने हैं अब तू देखता जा विदायक राम पाल कौन सा नया पैद्रा खिलता है अवे खान अब ये अख़बार आथ की रिपोर्टिंग पढ़का तो दिल खुश हो गया तुन्हे कार खाना क्या लगाया गाउवालों के चेरे की लुटे और फिर डियेम साहब की स्पीश निदर सब का मन जीत लिया राज अंकर जिसका दर्ट से नाता होता है ना वही दूसरों का दर्ट समझता है डियेम साहब ने ये बात दिल की गहराई से कही थी जैसा कि इस अकबार ने लिखा है अरे बटा क्या लिखा है हम इमी तो सुनाओ अभी सुनाते हैं डियेम साहब ने फर्माया है कि हम भी छोटे से गाउं के रहने वाले हैं हमने दिल लगाकर पढ़ा हमारी महनत और इश्वर की महरबानी ने हमें डियेम बना दिया मुबारक बात के मुस्तहिक हैं खान बहादूर जफरुल्ला खान साहब जिन्होंने बड़े-बड़े कारखानादारों की तरह शेहरों में नहीं बलकि गाउं में कारखाना लगाया और राज अंकल उन्होंने ये भी कहा है कि जो इंसान भूके को चार रोटिया नहीं बलकि दो हाथ देता है वही अजीम इंसान होता है अगर इसी तरह देश में इंडस्ट्री लगाने वाले गाउं गाउं में कार खाने लगाने की कोशिश करें तो बेरोजगार किसानों को रोजी दोटी के लिए अपना घर, बीवी, बच्चे और मामा आपको छोड़कर शहरों में जाना नहीं पड़ेगा ये खान बहादर साब ने ये फैक्टरी कोई दौलत कमाने के लिए नहीं बनाई बलके गाउंवालों की खिद्मत के लिए बनाई हमने तो सिर्फ इस नियत से लगाया है कि गरीबों की दौाएं हमारी निजात का वसीला बन जाए हमने ये तिजारत बंदों से नहीं, अल्ला से की हाँ बाबा, अल्ला के बंदों की खिद्मत ही सबसे बड़ी अबादत है जुम्मा काका ने भी हमें ये ही नसीहत दिये हाँ बेटी, बहुत नेक इंसान है तुमारे जुम्मा काका नियत अच्छी हो तो इश्वर भी बरकत देते हैं देम साहब ने वादा कर लिया है कि वो याता-यात के साधन और गाउं को शहर से जोड़ने के लिए सड़के भी बनवाएंगे गाउं वाले खुश, बियम साहब खुश, मेरा यार खुश, मेरी बेटी भी खुश और मुझे क्या चाहिए? और सच तो ये है कि अगर नियत अच्छी हो तो तरक्य जरूर होगी मज़़ों का खुश कर अपनी तीजोरियां भनना हमारे नजदीक गुनाह अजीम है हमने बुज़र्गों से सुना है, मुनाफ़ा हो उतना, खाने में नमक हो जितना हाँ यार, जो दौलत गरीबों के काम ना आ से के, वो मिटी है मैं तो कहता हूँ, मुबारक हैं वो हाथ, जो गरीबों के बैते हुए आंसों को पहुचकर उनके खाली इदामन खुशों से बर देते है बाबा, हम चलते हैं, हमीश अबनम के साथ बजार जाना है ठीक है, बिटा हुज़ूर, कोई महतरमा आप से मिलना चाहते है कौन, क्या नाम है शकुंतला देवी शकुंतला देवी, पर हम तो इस नाम की किसी औरत को नहीं जानते है मुलाकात कर लो, शायद कोई काम ही हो उनको ठीक है, आप उन्हें बाहर वाली बैठक में बिठाओ, हम अभी आते है आप इहां तश्रीफ रखिए खान बाहदू साब अभी तश्रीफ लाते है च्छी शुक्रिया चलो भी, राजनारेन है, आला एक तश्रीफ रखिए जी, शुक्रिया जी, कहिए मेरा नाम शकुंतला है बेसिक स्कूल में टीचर हूँ कहां पढ़ाती है जी, रजबपुर में रजबपुर? रजबपुर तो सहलाब में बरबाद हो गया था ना क्या आपका स्कूल बच गया था? नहीं सर, गिर गया बन्वा रही है सरकार बाहर मैदान में बैठकर ही पढ़ाई हो जाती है जी, फरमाईए, कैसे तश्रीफ लाई हैं? मैने अखबारों में किसान फर्टिलाइजर के इनाउगरेशन के बारे में पढ़ा बड़ा खुश्वादिल मैने सुचा, ऐसे इनसान से मिलना चाहिए जो गाओं के गरीब लोगों से इतनी हमदर्दी रखता है I think, आप ही खान बहादूर, जफरॉल्ला खान है क्या हम खान बहादूर, जफरॉल्ला खान नहीं हो तकते? आप कहते हैं तो मान लेती हूँ लेकिन यकीन नहीं आता सुन लिया ना, अब तो मान जा माफ किजिएगा, हमारा राज नाराएं श्रिवास्ताव जी से बच्पन का याराना है आपने खादिम की हमत अफजाई फर्माई, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया नहीं बना जिए शुक्रिया बाबा हम जा रहे हैं हाँ बेटे यह हमारी बेटी फोजिया और यह है उनकी दोस्ट शबनम बेटो बीगी जाहिए है शुक्रिया मुझे काई जरूरी कामियाद आगया मैं चलती हूँ बेरी अंसले आगयाद यहहूँ मुझे कामिया है नहीं कामिया कामिया अम्ही जरूरी कामिया बती हम्हीं हम्ही जहाँ बाबाबाबाबा है यह हमारी बेटी फोजिया दीदी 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 रशीद कहा है अरे गया होगा आपने दोस्तों के संग खेले आओ बेठो नहीं दीदी मैं बाद में आऊँगी आरे रशीद होता तो घंटों बाते करती रहती और अब रशीद नहीं है तो जा रही हो नहीं दीदी घर पर कुछ काम है मैं बाद में आऊँगी कर ये रज़त पूर वाली फॉजिया नहीं तो मुझे देखकर चौकी क्यों रशीद को बताओं या ना बताओं अगर बताती हूं तो वो डिस्टर्ब होगा और उसकी पढ़ाई में खलल पड़ेगा नहीं नहीं मैं उसे नहीं बताओंगी मैं खुद ही पता करूंगी झाल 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 लो गर्मा गरम पकोड़ियां खाओ और साथ में हर दन्य की चटनी भी है दीदी पकोड़ियों से ज्यादा हरे दन्य की चटनी अच्छी बनाती है पता है क्यों अधे लड़कियों को खटी चीजें ज्यादा अच्छी लगती है इसलिए ओ अच्छा ये बात है दीदी ये ना कॉलेज के बार जो ठेले वाला खड़ा होता है ना खटा मीटा चुरम बेशता है उसके दोड के उसके पास जाती है शकुंतला दीदी को जरूर पता होगा रशीद कहा है या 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 नहीं क्या बात है कुछ नहीं रशीद याद आ रहा है मुझे ऐसा लगता है शकुंतला जी को देखते ही तुम गुमसुम हो गई थी और वो भी तुमें देखकर किसी और दुनिया में चली गई थी क्या वो वही शुकुंतला दीदी हैं जिनकी साथ रशीद रहता था हां वो ही है तुम्हें पहचान गई थी वो शायद कन्फ्यूजन में पड़ गई थी उन्होंने मुझे रजबपुर में रहने वाली एक आम लड़की के रूप में देखा है इस आलिशान कोठी में रहने वाली खान बहादूर जफर उल्ला खाग की बेटी के रूप में नहीं उन्हें रशीद के बारे में जरूर पता होगा तुमने पूछ क्यों नहीं लिया उनसे वो तो जानती है तुम्हारे और रशीद के रिलेशन के बारे में कैसे पूछ लेती सबको पता चल जाता कितने सवालों के जवाब देती मैं अब मैं पहले की तरह आजाद नहीं बेटी हूँ खान बहादूर जफर उल्ला खाग की और अपना फर्ज समझती हूँ उनकी राए और मश्वरे पर अमल करना बाबा है वो हमारे कितना एत्पार है उनको हम पर अब तो सारे लेंदेन की जिम्मेदारी उन्होंने हम पर छोड़ दी है सारे बैंक अकाउंट्स हमारे नाम पर है शहजाद नगर की जमीन की रेजिस्ट्री भी हमारे नाम पर है तो फिर रशीद खुदा करें वो जिन्दा हो अगर है तो हम उसी से शादी करेंगे वरना हम बाबा से कह देंगे कि हम कभी शादी नहीं करेंगे मान जाएंगे बाबा हाँ हमसे बहुत प्यार करते हैं जरूर मान जाएंगे फॉजया बिटिया फॉजया बिटिया जी मुझी काका हलो फॉजया बिटिया वजाहत स्पीकिंग जी वजाहत सहब बताईये कैसे जहमत की आपने सुना है चचाजान की प्रॉपर्टी के सारे इक्तियार आपके सुपोर्ट कर दिये गए हैं? जी नहीं हम सिर्फ टेंप्ररी केरे टेकर हैं हिसाब किताब भी देखते हैं वैसे आप कहना कह चाते हैं? हमें पांच लाक रुपे पिजवा देख सॉरी ये इक्तियार हमें नहीं लिए I am helpless in certain matters Please do contact खान बहादर सहब हम इंग्लेंड में हैं वरना इस अंदाज गुप्तगू का मज़ा चखा देते हैं जमीन जाएदात बागान का हिसाब किताब देख रेक की जिम्मेदारी ये सब क्या कम था? जो किसान फर्टिलाइजर की फैक्ट्री लगाकर एक रोग हमें और लगा दिया You know मैं औरत हूँ मर्द नहीं ओके? Bye मुंशी काका मैं उन्हें ठीक करने का रास्ता धून रहीं Hmmmm तो ये है जीम्म सहाब का ओफिस जी हुजूर यही है जीम्म सहाब का नहीं जीम्म साहिवा का हुजूर साहिवा हुजूर लडकी है लडकी हाँ हाँ मालूम है बहुत तेज सक्त हरी मिर्च है हुजूर हरी मिर्च है खाने का तो हम ये भी वाश्याप है वैसे हम उस पार्टी से हैं जिसका एक ही MLA जीता है और वो हम चलोगे जनाब आप पहले से वक्त लिये बिना GM साहबा से नहीं मिल सकते हैं अबे हमें पैचान नहीं रहा है आखों में चश्मा लगा जाके बोलके विधायक राम पाला आएं कि विधायक राम पाल जी है मेडम जी कितने लोग है तीन लोग है मैडम एक काम करो सिपे कुर्सी रखो बागी अटा दो नमस्कार आप में से विधायक नहीं आई इस सेवा को विधायक राम पाल कहते हैं तश्रीफ रखिये प्लीज क्या आपके दफतर में एक ही कुर्सी है जी और भी है अलग मीटिंग रूम में पड़ी हैं देखिये यह तो ओफिशल काम करने की जगा है हमारी और फिर यह हमारे मिलने का वक्त भी नहीं है और आप विधायक हैं तो हम मिलने से इलकार भी नहीं कर सकते थे और फिर हमें भी आप से किसी ना किसी काम के लिए तो मिलना ही पड़ेगा मैडम आपको पता नहीं है आपने कितने सम्मानित लोगों का अपमान किया हैं। माप कीजिएगा। किसी के अपमान के बारे में तो हम सोच भी नहीं सकते। चार से पांच के बीच वो कभी भी तश्रीफ ला सकते हैं। खेर छोड़िए। आप फर्माइए। कैसे जहमत की। इसे पढ़िए। इन्हें तो हम जानते भी नहीं हैं। जानते हैं या नहीं जानते हैं। नौकी तो आपको देनी है। ओू। तो यह बात है। देखिये विधाएगी। हमारी फैक्ट्री में सारा टेक्निकल स्काफ बाहर का है। नौन टेक्निकल अन अनस्किर्ड लेबर इसी गाउं की हैं। और वो सब भूमिहीन काश्तकार हैं। जो फैक्ट्री लगने से पहले इस जमीन के बटाईदार से। अब रिली चॉल्ट। हम अभी अपॉइंट्मेंट नहीं कर सकते हैं। अच्छा। इसका मतलब यह है के आप अपनी फैक्ट्री नहीं चलाना चलती। फैक्ट्री चलाने के लिए ही इंवेस्टमेंट किया है। फंद करने के लिए कौन सर्माया लगाता है। फैक्ट्री तो उसी हालत में चलेगी जब हमारे भी काम होंगे। मेरा मतलब है जनता के काम होंगे हमसे बहर रख कर तो आप ये फैक्टरी नहीं शला सकते ये बात भी अच्छी तरह समझ देशे फैक्टरी चलती है या बंध होती है ये तो वक्ती बताएगा सूरत है राहों के साथ सीरत है मन्जिल कौन है हर लम्हे की जरूरत सूरत या सीरत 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 हमारा डेजर्ट आगया पर हमारी चांपियन नहीं आए अब तक विल भरने के पहले तो आएगी ना